हेलो बच्चों, मैं यूपी सिंह सर। आज मैं आपसे jee ADVANCED में अच्छे मार्क्स लाने के लिए क्या-क्या तरीके हो सकते हैं और क्या फीचर है उसका, उस पे मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ। बच्चों, मैं 92 में IIT से पास आउट किया एंड आई क्वालिफाइड इन 1988। तो ऑलमोस्ट 35 इयर्स हमें हो गए जब से मैं जेईई एग्ज़ाम को दे रहा हूँ और उसको देख रहा हूँ। यानी 35 इयर्स का मेरा क्यूमुलेटिव एक्सपीरियंस है और इस क्यूमुलेटिव एक्सपीरियंस से मैं आपको स्टार्टिंग से ही मैं चाहता हूं कि एक राइट अप्रोच बिल्ड करें। उस अप्रोच बिल्ड करने के लिए क्या-क्या चीजें चाहिए वो मैं आज आपके सामने लेके आ रहा हूं। तो बच्चों, सबसे पहले हमें यह समझना है कि वो एग्जामिनेशन यानी jee ADVANCED का जो पेपर है वो पेपर का बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है। आफ्टर ऑल हमसे पूछा क्यों क्या जाता है उस एग्जाम में और क्यों ये exam one of the toughest exam कहलाता है और कैसे ये एग्जाम jee main से बिल्कुल ही अलग हो जाता है। तो बच्चों, अगर आप गौर से पेपर देखेंगे तो जेईई में सबसे इंपॉर्टेंट, चाहे वो मैथमेटिक्स का पेपर हो, फिजिक्स का पेपर हो या केमिस्ट्री का, फिजिक्स केमिस्ट्री के भी पेपर में मैथमेटिकल ओरिएंटेशन है, यानी मैथमेटिक्स आपका बहुत ही स्ट्रांग होना है। अगर मैथ्स स्ट्रांग नहीं है तो jee ADVANCED में आपका स्कोर करना मुश्किल होगा, डिफिकल्ट होगा। तो बच्चों, मैथमेटिक्स का आपका फोकस होना है, खास करके जो अप्लाइड पोर्शन है यानी कैलकुलस एंड वेक्टर, इस पे कमांड होना है। बच्चों, इसके अलावा जो फीचर्स है मैंने सामने नोट किया हुआ है, ये 100% न्यूमेरिकल ओरिएंटेशन एग्जाम यानी न्यूमेरिकल सॉल्व करने की स्किल आनी चाहिए, यानी कॉन्सेप्ट्स क्लियर होना है, लेकिन साथ ही साथ आपके अंदर वो एबिलिटी होनी है जैसे कैसा भी न्यूमेरिकल हो उसको आप क्रैक कर सके। नेक्स्ट, न्यूमेरिकल सॉल्व तो करें, लेकिन आज के डेट में वहां एक्यूरेसी भी इंपॉर्टेंट है, डेसिमल के 3 प्लेसेस तक। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत क्विक होते हैं और आंसर इमीडिएट दे देते हैं, लेकिन उनके अंदर न्यूमेरिकल इनएक्यूरेसी होती है, यानी डेसिमल के 3 डिजिट तक करेक्ट नहीं होता उनका आंसर। तो आज के पैटर्न में उनको ये महंगा पड़ेगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आंसर आए लेकिन उसकी एक्यूरेसी भी हो। बच्चों, इसके अलावा जो हमेशा से जेई का अपना एक फीचर रहा है कि वो केवल फंडामेंटल कॉन्सेप्ट पे बेस्ट ही क्वेश्चन आते हैं, यानी वहां मेमोरी की जरूरत कम होती है, जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं उसका एप्लीकेशन होगा। तो फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स यानी आपको सब्जेक्ट के फंडामेंटल्स पे फोकस करना है। आपको जस्ट ऐसा नहीं कि रोट लर्निंग होगा, यानी कोई चीज याद कर लिया, कोई फॉर्मूला याद कर लिया, डायरेक्ट फॉर्मूला अप्लाई नहीं कर सकते। मैक्सिमम क्वेश्चन में रेयर एक दो क्वेश्चन आएगा, फाइव टेन परसेंट क्वेश्चन हो सकते हैं मैक्सिमम जिसको डायरेक्ट फॉर्मूले पे आ जाए, लेकिन आज तक का उसका इतिहास नहीं है कि डायरेक्ट फॉर्मूले बेस्ड क्वेश्चन आए। तो हमेशा आप ये मान के चलो कि अगला जो भी एग्जाम होगा उस एग्जाम में भी जब आप अपीयर होगे तो क्वेश्चंस आपके फंडामेंटल का टेस्ट होगा। इसलिए लर्निंग अप्रोच जो होना चाहिए, एक जो फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स है, जो इंपॉर्टेंट थ्योरम्स है, इंपॉर्टेंट लॉज हैं, उनका डेरिवेशन भी आपको पता हो। जब तक उनका डेरिवेशन नहीं पता होगा तब तक आपको फंडामेंटल्स की अंडरस्टैंडिंग बिल्ड नहीं होगी। नेक्स्ट, जेई एडवांस एक ऐसा एग्जाम है, यानी IIT jee शुरू से ऐसा एग्जाम रहा है कि डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। जैसा कि मैंने कहा आपको डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं होते हैं, और यहाँ पे स्पेशली कॉन्सेप्ट के मिक्सिंग होती है, यानी एक ही क्वेश्चन में फॉर एग्जांपल अगर फिजिक्स की हम बात करें तो उसी क्वेश्चन में मैकेनिक्स भी होगा, इलेक्ट्रिसिटी भी होगा, और हो सकता है थर्मोडायनेमिक्स भी इन्वॉल्व हो जाए। तो एक क्वेश्चन में कई सारे चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट्स वहां पे इन्वॉल्व होंगे। ये एबिलिटी आपके अंदर होना है कि डिफरेंट चैप्टर्स को कैसे हम कोरिलेट कर पाएं। ये बिल्कुल ही अलग है, किसी भी एग्जाम से डिफरेंट है, इसलिए ये ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है और जो स्टूडियस बच्चे होते हैं वही अच्छे रैंक लेकर आ पाते हैं। नेक्स्ट बच्चों, क्रिटिकल थिंकिंग, हर किसी ने बोला होगा आपको क्रिटिकल थिंकिंग चाहिए, यानी आपके अंदर वो एबिलिटी होना है कि आप चीजों को विजुअलाइज कर सके। ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट क्वेश्चन पढ़ा और आंसर करना शुरू कर दिया, क्वेश्चन पढ़ के उसके विजुअलाइज करना है। That you have to build the right approach, right approach build करना, न्यूमेरिकल सॉल्व करने का वे होना है। एक ही क्वेश्चंस को कई मेथड से कर सकते हैं। आपको ये देखना है कि हम किस मेथड को अप्लाई करें जो मिनिमम टाइम में हमसे सॉल्व हो पाए। तो बच्चों, क्रिटिकल थिंकिंग जरूरी है। जब तक आपके अंदर क्रिटिकल थिंकिंग नहीं बिल्ड होगा तो आप जेई एडवांस में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। मैं इस पे भी चर्चा करूंगा कि कैसे क्रिटिकल थिंकिंग को इंप्रूव करते हैं। बच्चों नेक्स्ट, या लास्ट जो मेरे हिसाब से जो इंपॉर्टेंट इनपुट है, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, वो है कि इन डेप्थ प्रैक्टिस होना है। यानी आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन, ज़्यादा से ज़्यादा वेराइटीज ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें। अगर वेराइटीज ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तो आप ज़्यादा स्कोर कर पाएंगे। और कई बार करना है, बिकॉज एग्जामिनेशन हॉल में टाइम लिमिटेड है, आपकी एक्यूरेसी भी होनी चाहिए। अगर आपके प्रैक्टिस नहीं है तो ज़्यादा टाइम लगेगा, you will come under pressure और आपसे गलतियां होंगी। अगर आपसे गलतियां होंगी तो निगेटिव मार्किंग भी है, उसके कारण मार्क्स भी आप लूज करेंगे। तो बच्चों, उम्मीद है आपने ये सारे फीचर्स, इंपॉर्टेंट फीचर्स ध्यान से समझा होगा। मैं इसे वन बाय वन फिर से मैं आपको याद दिला दूं कि ये मैथमेटिकल ओरिएंटेशन, यानी हर क्वेश्चन में मैथमेटिक्स इन्वॉल्व है, यानी आपका मैथ्स का साउंड बेस होना है, स्ट्रांग फाउंडेशन होना है। दूसरा, न्यूमेरिकल सॉल्व करना है, ज्यादा से ज्यादा न्यूमेरिकल सॉल्व कीजिए। देन आप एक्यूरेसी पे ज्यादा बिलीव कीजिए। एंड फंडामेंटल्स, फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स, यानी कॉन्सेप्ट्स के बेसिक्स पे जाइए। दूसरा, डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स को कैसे हमें कोरिलेट करना, इसको भी समझना है और इसके लिए जो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी होनी चाहिए। देन जैसा कि मैंने बताया, क्रिटिकल थिंकिंग यानी विजुअलाइजेशन, आंख बंद के करके भी क्या एप्लीकेशन करना वो आपको समझ में आना है, तो आप उसमें अच्छा स्कोर करेंगे। And last but not the least, you have to work very hard, be ready to enjoy hard work. अगर हार्ड वर्क करेंगे देन आप जेईई एडवांस में अच्छा स्कोर करेंगे। Thank you.